अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to Top Smarties drama serial Haq Mehar, जिसकी 2ndlastepisode और last episode बहुत अमेजिंग होने वाली है। फरमान जो कि विरसा को किडनैप कर चुका है साइन करवाने के लिए, प्रॉपर्टी हथियाने के लिए, लेकिन विरसा किसी भी सूरत प्रॉपर्टी उसे देने पर रजामंद नहीं। ऐसे में वकार तो विरसा को ढूंढते ढूंढते थक चुका है, लेकिन फिर बहुत ही अच्छा हो गया कि विरसा ने अपनी माँ को कॉल की, हाल चाल पूछा। अब फरमान जो यहाँ पर नहीं था तो उसके दोस्त ने फिर विरसा पर तरस खाते हुए विरसा को माँ से बात करवा ही दी। एमन जो कि वहीं पर मौजूद थी, फ़ौरन से पहले भाई को फ़ोन करती है कि विरसा भाभी की कॉल आई थी और नंबर भी सेंड कर दिया, और वही नंबर अब वकार पुलिस वाले को सेंड कर देता है। अब यही तो सबसे बड़ा क्लू बनेगा विरसा को ढूंढने के लिए। वकार तो परेशानी के आलम में अब फातिमा के पास जाना चाहता है ताकि उसे तसल्ली दे सके। दूसरी तरफ आदिल भी पुप्पो के पास पहुंच गया। क्या मैं इतना पराया हो गया, आपने मुझे एक बार नहीं बताया कि विरसा घर पर नहीं, सबसे पहले आप मुझे बताया करती थी ना, आप तो मेरी माँ हैं। लेकिन यहाँ पर तो अस्मा की वजह से आदिल को पुप्पो ने कुछ नहीं बताया था, लेकिन आदिल जो आया तो सबसे पहले उसका शक फरमान पर गया। ऊपर पता करे ना, ऊपर वाले के अलावा कौन ये हरकत कर सकता है, कोई नहीं कर सकता। आपका शक उस पर क्यों नहीं जा रहा? फातिमा का शक जा तो रहा है, लेकिन फिर भी खुलेआम वो फरमान का नाम नहीं ले सकती बगैर किसी सबूत के। अब वकार भी जो कि फातिमा के पास आया तो रात देर से जो फरमान घर आया तो वकार पूछ देता है कहाँ पर थे, इतनी देर से आए? तो फरमान कह देता है ओ हेलो, मेरा घर है, जब आऊँ जब जाऊँ मेरी मर्जी, तुम होते कौन हो मुझसे पूछने वाले। ये कहते हुए फरमान अपनी माँ के पास ऊपर चला जाता है, जाकर गुड न्यूज़ दी कि बहुत जल्द सब कुछ हमारा होगा, मैंने विरसा को किडनैप किया। माँ तो सर पीट कर है कि ये तुमने क्या किया फरमान, ये तुमने अच्छा नहीं किया, मैं इसमें तुम्हारे साथ नहीं हूँ। तुम जानते हो कि वकार पुलिस में रिपोर्ट दर्ज करवा चुका है, वो बहुत जल्द तुम्हें ढूंढ निकालेगा। लेकिन अभी तक फरमान को कुछ समझ नहीं आ रहा। इकबाल साहब ने जब इनकी बातें सुनी तो अब के बाद जोरदार थप्पड़ फरमान को दे मारा। तुम्हारी इतनी जुर्रत हो चुकी है, तुम मेरी फूल जैसी भतीजी को, मेरी बेटी जैसी भतीजी को किडनैप करो, हर जगह पर तुम्हारा साथ दिया, लेकिन ये बात मुझे पसंद नहीं आई, इस बात में तुम्हारा साथ नहीं दूंगा, मैं सबको खुद सब कुछ बता दूंगा। लेकिन फरमान वादा करता है कि वो विरसा को खुद ही वापस लेकर आएगा, इसलिए किसी को बताने की ज़रूरत नहीं। अब इकबाल साहब यकीन कर ही लेते हैं। विरसा के पास जब फरमान जाता है, डॉक्यूमेंट्स देता है, तो विरसा को अब के बार गुस्सा आ गया, डॉक्यूमेंट्स ही फाड़ देती है। ये लीजिए फरमान भाई, नहीं करूँगी इन पर साइन, जो चाहे कर लो। फरमान तो गुस्से में आ गया, लेकिन दूसरी तरफ पुलिस वाला वकार को खुशखबरी सुनाता है जिस नंबर से विरसा ने कॉल की थी ना, उस नंबर को ट्रेस कर लिया, हमें एड्रेस मालूम पड़ गया। ऐसे ही वकार पुलिस के साथ इस एड्रेस पर पहुंच जाता है और यह दोस्त पकड़ा गया। अब फरमान भी चूंकि यहीं पर मौजूद था, इसी वक्त ही विरसा ने डॉक्यूमेंट्स फाड़े थे। फरमान ने तो जल्दी से अपनी बैग कर ली इनकी तरफ और भागने लगा, लेकिन पुलिस ने भी जल्दी से हैंड्स अप कह दिया, इसलिए तो फरमान को अब अपना मुंह सीधा करना पड़ा, हैंड्स अप करना पड़ा। ऐसे ही वकार तो इसको देखकर दंग रह गया कि ये हो सकता है, इस पर शक तो गया था लेकिन यकीन नहीं था। ऐसे ही फरमान लेकर इन्हें विरसा के पास भी जाता है जो कि बेसुध बेहोश पड़ी है। वकार तो देखकर दहल सा गया कि विरसा को कुछ हो ना गया हो। जल्दी से उसकी तरफ बढ़ता है और फिर उसको घर ले आता है। घर लाकर उसको फातिमा के पास छोड़ा और बहुत परेशान है कि विरसा क्या उसे कभी माफ़ कर भी पाएगी या नहीं। वो विरसा को अपनाना चाहता है, विरसा को वापस लाना चाहता है। ऐसे में हारी साहिब वकार की हर गलतफहमी को दूर कर देते हैं। बेटा, विरसा जैसी पारसा लड़की तो तुम्हें कभी नहीं मिल सकती थी, उसने तुम्हारे अलावा किसी को नज़र उठाकर नहीं देखा। वो तुमसे बहुत मोहब्बत करती है, तुम उसे वापस ले आओ। तो वकार कहने लगा, लेकिन वो आदिल। तो यहाँ पर आज हारी साहिब हाथ जोड़ते हुए बेटे के सामने माफ़ी मांगते हुए शर्मिंदगी का इजहार करते हैं। आदिल नामे कोई लड़का उसकी ज़िंदगी में नहीं था, ये तो मैं, फरमान और ज़ूबी थे जिसने आदिल को ज़बरदस्ती तुम्हारे सामने उसकी ज़िंदगी में घुसा दिया। तुम खुद सोचो, अगर आदिल होता तो क्या वो शादी कर लेता? क्या विरसा उसे इतनी आसानी से छोड़ती जबकि तुम विरसा के साथ नहीं थे? वो तो बहुत आसानी से आदिल को अपना सकती थी। अब तो यहाँ पर वकार की आंखें खुली की खुली रह गई। वो विरसा की माँ के घर जाता है। अब के बाद ना उसने कुछ कहा ना सुना, बस विरसा का हाथ पकड़ लिया। विरसा भी हैरान रह गया, अपना हाथ छुड़वाना चाहा, लेकिन फिर वकार की गिरफ्त इतनी मजबूत थी कि उसका हाथ नहीं छोड़ेगा। अब के बाद तो दोनों में पैचअप हो ही जाएगा। विरसा बहुत से गिले, बहुत से शिकवे करेगी जो कि वकार सुनेगा, उसे सुनने होंगे और उसके बाद माफ़ी भी मांगेगा। और अब के बाद जो विरसा ने कहा था कि ज़ूबी का साथ होना विरसा को अजियत देता है, इसलिए वकार ज़ूबी का साथ ही छोड़ देगा। एक तो उसने विरसा और वकार को दूर करने की कोशिश की थी इसलिए, और दूसरा विरसा ज़ूबी के साथ कंफर्टेबल नहीं है, इसलिए वकार ज़ूबी को छोड़ ही देगा। अब फरमान के हाथों जो सारी दौलत आते आते रह गई, इसी सदमे से ही तो फरमान की मौत हो जाएगी, जो कि माँ के लिए बहुत बड़ा सबक होगा। तो फ्रेंड्स, इस तरह से इस ड्रामे का हैप्पी दी एंड होगा।
और हम सब बहुत खुश हैं इसका हैप्पी एंड देखकर। आखिरकार वकार की सारी गलतफहमियां दूर हो चुकी, विरसा और वकार एक हो चुके। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको हैप्पी दी एंड के साथ ही साथ कुछ बैक सीन्स भी दिखाती हूँ जो कि हमने इस ड्रामा में देखे और इंजॉय किए। होप सो कि आपने कंप्लीट एपिसोड्स देखी हैं और आपकी नज़रों से ये सीन गुजरे हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये पिछले सीन्स देखकर आपको कैसा लग रहा है और इसके अलावा आपको इसकी एंडिंग कैसी लगी? क्या आपको लगता है कि इस वक्त इस ड्रामे को ख़त्म हो ही जाना चाहिए था, उसको मज़ीद लटकाया जा रहा था, या फिर आप इसकी मज़ीद एपिसोड्स देखना चाहते थे? क्या आप ये चाहते थे वकार और विरसा की ज़िंदगी को आगे बढ़ता हुआ भी देख सकें, एहसन के साथ उनको खुश देख सकें? तो फ्रेंड्स, हमें ऐसा लगता है कि last episode में कुछ वक्त गुजारा जाएगा जब एहसन थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा, वकार और विरसा एहसन के साथ काफ़ी खुश होंगे। तो फ्रेंड्स, क्या आप चाहते हैं कि ऐसे कुछ सीन्स हमें देखने को मिले या इनफ हो चुका है, अब इसे ख़त्म हो ही जाना चाहिए, अब काफ़ी उकता चुके हैं? क्या कहते हैं आप इस बारे में, ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा। मज़ीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो आप बहुत आसानी से देख सकें। दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। नई वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।